दोस्तों आज की डेट में अगर आप ये सोचते हैं कि हम अच्छा वीडियो बना के अपलोड करेंगे और हमारे अच्छे खासे व्यूज़ आ जाएंगे तो आप गलत सोचते हैं। क्योंकि दोस्तों हो सकता है कि आप अच्छे वीडियो बनाएं लेकिन आपके थंबनेल में कमी हो। ये हो सकता है कि आपका थंबनेल अच्छा हो लेकिन वीडियो में कमी हो। हो सकता है ये दोनों अच्छे हों, आपके टाइटल में, डिस्क्रिप्शन में, टैग में कुछ प्रॉब्लम हो। तो दोस्तों आपको कैसे पता चलेगा कि आखिर मेरे किस पार्ट में प्रॉब्लम है जिसके कारण मेरे व्यूज़ नहीं आ रहे हैं। दोस्तों हो सकता है कि आप काफ़ी दिन से वीडियो अपलोड कर रहे हो, काफ़ी मेहनत कर रहे हो यूट्यूब पे, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं यूट्यूब के बारे में जो आपका जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। उसको जानने के बाद ही आपको पता चलेगा कि आखिर मेरे यूट्यूब में किस चीज़ में प्रॉब्लम है जिसके कारण मेरे व्यूज़ अच्छे नहीं आ पाते हैं। और यही चीज़ आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं और समझाने वाला हूं। दोस्तों यूट्यूब के यहाँ पे कुछ फंडे हैं जो आपको समझना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप YouTube पे सक्सेसफुल होना चाहते हैं, अच्छे खासे व्यूज़ पाना चाहते हैं। और यहाँ पे दोस्तों मैंने अपना क्रिएटर स्टूडियो ओपन करके रखा है और आज की इस वीडियो में यही सारी चीज़ें आपको समझाऊंगा कि किस पार्ट पे आपको कितना ज़्यादा काम करना है, कैसे पता चलेगा कि आपके वीडियो में कहाँ पे कमी हो रही है जिसके कारण व्यूज़ नहीं बढ़ रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं अपने एक वीडियो को यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ क्रिएटर स्टूडियो में। अब दोस्तों क्रिएटर स्टूडियो तो आप सभी जानते होंगे क्या होता है। यहाँ पे यूट्यूब को मैनेज करने के लिए, हम अपने वीडियोस को मैनेज करने के लिए यहाँ पे क्रिएटर स्टूडियो का इस्तेमाल करते हैं। अगर आप नए यूट्यूबर हैं तो आप भी क्रिएटर स्टूडियो जो है अपने फ़ोन में ज़रूर रखिएगा। दोस्तों जब आप क्रिएटर स्टूडियो को ओपन करते हैं और कोई वीडियो आप यहाँ पे अपलोड किए रहते हैं तो 12 घंटे के बाद जब आप कोई वीडियो अपलोड कर देते हैं तो उसके 12 घंटे के बाद ये चीज़ें आपको करनी है, ये एक्शन आपको लेना है। क्योंकि 12 घंटे तक हमें एग्जैक्टली पता नहीं चल पाता है कि वो वीडियो वायरल होगी या नहीं होगी। 12 घंटे के बाद ही पता चलता है कि उस पर किस तरीके से व्यू आ रहे हैं, किस तरीके से इंप्रेशन आ रहे हैं, क्या रीच आ रही है और कितनी ज़्यादा चांसेस है वीडियो वायरल होने की। अब दोस्तों जब 12 आवर हो जाते हैं, जैसे कि ये देख सकते हैं कि 18 घंटे इस वीडियो को हो चुके हैं। अब दोस्तों जब आप इस क्रिएटर स्टूडियो में अपने वीडियो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऊपर में ही लिखा हुआ है वीडियो परफॉर्मेंस, मतलब कि आपकी वीडियो की क्या परफॉर्मेंस है, किस तरीके से आपकी वीडियो चल रही है, ये चीज़ें यूट्यूब आपको खुद बता रहा है। लेकिन ये चीज़ें क्या होती है कि बहुत सारे यूट्यूबर ये गलती करते हैं कि इन सारी चीज़ों पे ध्यान ही नहीं देते हैं। यूट्यूब आपको खुद बताता है कि आपकी वीडियो किस तरीके से चल रही है, क्या कमियां हैं, बस आपको ये सारी चीज़ें समझनी होती हैं, देखनी होती हैं। जैसे देख सकते हैं कि वीडियो परफॉर्मेंस लिखा हुआ है, ऊपर में ही लिखा हुआ है nice more regular viewer are choosing choosing to watch this video helping to increase reach. मतलब कि लिख रहा है कि नाइस, यूट्यूब आपसे कह रहा है more regular viewer are choosing to watch this video, मतलब कि जो आपके रेगुलर व्यूअर हैं, जो आपके चैनल को ज़्यादातर देखते हैं, वो आपके इस वीडियो को चुन रहे हैं देखने के लिए, ठीक है। ये जो है आपको हेल्प करेगा आपकी रीच बढ़ाने में, ठीक है। उसके बाद नीचे देख सकते हैं कि फर्स्ट 18 घंटे उनचास मिनट, मतलब कि 18 घंटे उनचास मिनट इस वीडियो को अपलोड किए हुए हुए हैं। और यहाँ पे रैंकिंग भाई व्यू दिखा रहा है, मतलब जो रैंकिंग है यूट्यूब पे, मतलब कि जितने भी वीडियोज़ हैं इस प्रकार के, उस हिसाब से व्यू जो है आप देख सकते हैं कि 13.5 के यहाँ पे दिखाया जा रहा है। मतलब कि ये जो है रियल व्यू होते हैं, जितने आपके व्यूज़ आते हैं उसमें ये रियल व्यू दिखाया जाता है कि कितने हद तक। यहाँ पे जो व्यू आपको दिखाया जाता है वही आपकी वीडियो की असली व्यू होती है, ठीक है। यहाँ पे जो आपको व्यू दिखाया जाएगा वही व्यू देख के आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मेरे वीडियो पे कितना व्यू जाएगा। अब आप एक चीज़ यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि एरो जो है इसका ऊपर की ओर ग्रीन दिखा रहा है, मतलब कि 13.5, मतलब कि 13.5 के अभी व्यूज़ हैं, लेकिन ये बढ़ रहे हैं और लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा पहुंच रहे हैं। ये वीडियो और ज़्यादा लोगों तक जा रही है, मतलब कि इस पर और ज़्यादा व्यूज़ बढ़ेंगे। अगर इसका डाउन होता ग्राफ इस तरीके से नीचे वाले की तरह एरो जो है डाउन रहता, तो इसका मतलब ये वीडियो अब वायरल नहीं हो रही है, रुक चुकी है, या फिर अब जो है डाउन हो रही है। और अगर साइन रहता इस तरीके से, अगर टिक मार्क रहता, तो ये वीडियो जितना व्यूज जाना था जा चुकी है, अब इससे ज़्यादा व्यूज़ नहीं जाएगी। ये इसका तीनों का मतलब होता है। अब दूसरी चीज़ समझिएगा, impression click through rate. Impression तो आप समझते हैं, जो आप YouTube पे स्क्रॉल करते हैं तो जो वीडियो आपके सामने आती है उसे इम्प्रेशन कहा जाता है। तो इम्प्रेशन जिसके सामने जा रहा है, जिसके मोबाइल में मेरी वीडियो सामने जा रही है, उस हिसाब से कितने परसेंट लोग क्लिक कर रहे हैं। मतलब कि मान लीजिए कि एक लाख लोगों के पास मेरी वीडियो जो है जा रही है इम्प्रेशन में, मतलब यूट्यूब पे स्क्रॉल कर रहे हैं और उनके सामने रिकमेंड कर रहा है यूट्यूब मेरी वीडियो को, उनमें से 7.8% लोग जो है वीडियो पे क्लिक कर रहे हैं। तो मतलब मान लीजिए कि एक लाख इंप्रेशन जा रहा है तो 7800 लोग, मतलब 7800, 7.8% लोग जो है उसको चुन रहे हैं देखने के लिए। तो ये भी आप देख सकते हैं कि ऊपर की ओर एरो जा रहा है, मतलब कि ये भी बढ़ेगा, मतलब यहाँ पे परसेंटेज जो है इम्प्रेशन की, क्लिक की, वो भी यहाँ पे ये धीरे धीरे बढ़ रहा है। ये चीज़ समझिए। उसके बाद तीसरी चीज़ है एवरेज व्यू ड्यूरेशन, मतलब कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग कितने देर तक आपकी वीडियो को देख रहे हैं। दो मिनट दो सेकंड यहाँ पे दिखाया जा रहा है। मान लीजिए ये वीडियो पाँच मिनट की होगी तो दो मिनट दो सेकंड तक लोग यहाँ पे देख रहे हैं, लेकिन इसका एरो डाउन दिखाया जा रहा है। इसका एरो डाउन दिखाया जा रहा है, मतलब कि दो मिनट दो सेकंड से कम भी अब इस वीडियो को लोग देखना शुरू कर दिए हैं। तो दोस्तों ये जो तीनों चीज़ें हैं अगर आप समझते हैं तो इसको किस तरीके से समझना है और किस तरीके से इम्प्लीमेंट करना है, ये चीज़ें समझिएगा। सबसे पहली बात है रैंकिंग बाय व्यू, मतलब आपके व्यूज़ बढ़ रहे हैं मतलब आपकी वीडियो अच्छी है। अगर टिक मार्क है तो ठीक है, उतना व्यूज़ जा चुका है। अगर डाउन जा रहा है तो आप समझ जाइए कि ये वीडियो इस टॉपिक पे मेरा जो है कम जा रहा है, मतलब कि डाउन जा रहा है, तो उस टॉपिक पे आप कम वीडियो बनाइए, कोई और टॉपिक ट्राई कीजिए, कोई और बढ़िया सा टॉपिक पे वीडियो बनाइए जिससे कि ये अप होगा। पहली चीज़। दूसरी चीज़ इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट, ये अभी देख सकते हैं कि ऊपर की ओर जा रहा है, मतलब कि मेरा थंबनेल अच्छा है। थंबनेल जितना अच्छा होगा उतना इम्प्रेशन आएगा जब लोगों के पास, तो लोग आपके वीडियो पे क्लिक करेंगे। मतलब कि यहाँ पे ऊपर दिखाया जा रहा है, मतलब कि इस वीडियो का थंबनेल अच्छा है। अगर आपका डाउन दिखाए या फिर साइन दिखाया और अगर आप और भी व्यूज़ लाना चाहते हैं तो आप थंबनेल को और भी अट्रैक्टिव बना सकते हैं और भी अच्छे तरीके से थंबनेल को बना के अपलोड कर सकते हैं, जिससे कि और ज़्यादा व्यूज जाएंगे। तीसरे नंबर पे एवरेज व्यू ड्यूरेशन, मतलब कि वीडियो को दो मिनट दो सेकंड तक देखा जा रहा है। अब आप ये समझने की कोशिश कीजिएगा कि जिस टॉपिक पे आपने वीडियो बनाया है उसके व्यू ड्यूरेशन कितने हैं। मतलब कि आप ये समझिए कि मेरे चैनल पे इस तरीके की मैं वीडियो डालता हूँ या डालती हूँ तो इतने ज़्यादा व्यू ड्यूरेशन जाते हैं। जिस वीडियो पे ज़्यादा व्यू ड्यूरेशन जाए उसी टाइप के वीडियो आप बनाइए, उसी टाइप के टॉपिक को आप जो है पिक करके बनाइए। तो दोस्तों ये तीन जो तरीके हैं, इन, इन ये जो है आपको बताते हैं कि आपको काम किस तरीके से करना है यूट्यूब पे, कैसे आपके ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आएंगे वीडियो पे, कैसे आपका वीडियो आगे से ज़्यादा से ज़्यादा चलेगा। तो दोस्तों यही चीज़ आज के इस वीडियो में आपको समझानी थी। I hope ये चीज़ें आप समझ गए होंगे। और दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और ऐसे ही यूट्यूब रिलेटेड टिप्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।